मैं गरीम अगरवाल, आप सभी का वंदन करती हूँ, अभी नंदन करती हूँ मगर सक्रांती के नेकचार के पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि अमर सुहाग की कहानी कैसे सुनते हैं, उसका नियम कैसे लिया जाता है और उसका उद्यापन कैसे किया जाता है आज की इस वीडियो में हम सुनते हैं, मगर सक्रांती पर सुनी जाने वाली अमर सुहाग की कहानी एक बार की बात है, एक सेठ और सेठानी थे, उनकी एक लड़की थी, वह बहुती चंचल स्वभाव की थी एक बार वह अपनी सहेलियों के साथ खेलते खेलते एक मंदिर में जा पहुची जहां पर कुछ औरते भगवान भोलेनात और मा पारवती की पूजा कर रही थी और अमर सुहाग की कहानी सुन रही थी उसने भी उस कहानी को बड़े ही ध्यान से सुना और उन औरतों से पुछा क्या भी है क्या कर रही है तब उन्होंने उसे बताया कि हम भगवान भोलेनात और मा पारवती की पूजा करके अमर सुहाग की कहानी सुन रहे है वह इतनी चंचल थी कि उसके मन में भी यह बात सुनकर अमर सुहाक की कहानी सुनने की इच्छा हुई वह शादी शुदा नहीं थी लेकिन उसने मन में ठान लिया कि मैं भी इस व्रत को करूंगी और अमर सुहाक की कहानी सुनूंगी कुछ दिनों तक उसने लगाता रमर सुहाग की कहानी सुनी लेकिन अपने चंचल मन के कारण कुछ दिनों बाद उसने वह कहानी सुनना धीरे धीरे बंद कर दिया फिर जब वह विवाह योग्य हुई तो उसके मादा पिता ने अच्छा वर देखकर उसका विवाह कर दिया उसका ससुराल बहुत ही संपन था किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी दन धानने के भंदार भरे हुए थे लेकिन शादी के अगले दिन ही उसके पती की मरत्यू हो गई जब गाम वाले उसके पती के शव को ले जाने लगे तो वह रोने लगी और उसने उनका रास्ता रोक लिया कहा कि मैं अपने पती के शव को नहीं ले जाने दूंगी तब सभी गाम वाले और परिवार वाले उसे बहुत समझाते रहे कि यह भगवान की माया है इस होनी को कोई नहीं रोक सकता जो चला गया वह वापस नहीं आ सकता लेकिन वह जित पकड़ कर बैठ गई और अपने पती के शव को नहीं ले जाने दिया और अपने सासु मां से गड़गडाते हुए बोली कि मुझे केवल अपने पती के शव को दे दीजिये और गाम के बाहर एक कुटिया बनवा दीजिये मैं वहाँ पर अपने पती के साथ रहूँगी ससुराल वाले उसे पागल समझने लगे लेकिन उसकी जिद के आगे किसी की नहीं चली और उन्होंने गाम के बाहर उसके लिए एक कुटिया बनवा दी वह उस कुटिया में अपने पती के शव के साथ रहने लगी रोजाना सुबह उठकर शव की साव सफाई कर उसी के पास भूकी प्यासी बैठी रहती घर वाले वे गाम वाले कुछ बचा कुछा खाना उसके लिए भिजवा देते थे जिससे उसका काम चल रहा था वह रोजाना बैठी बैठी अपने भाग्ये को कोस्ती रहती और पार्वती माता से विंती करती कि मुझे यह किस बात का दंड मिला है उसके इस करून भाव से एक दिन दया करके माता पार्वती प्रगट होकर बोली कि पूतरी तुने अपने चंचल मन स्रभाव के कारण अमर सुहाक के कहानी सुनने का संकल्प लिया था और उसे तुने पूरे किये बिनाही बीच में छोड़ दिया यह उसी का परिणाम है कि तेरा पती भी तुझे बीच में छोड़ कर चला गया तब उसने पार्वती माता से अपनी भूल के लिए शमा मांगी और इसका उपाय पुछा तब पार्वती माता ने उसे कहा कि तु फिर से अमर सुहाक का व्रत करने का संकल्प ले और नियमित रूप से कहानी सुनकर व्रत रख एक समय भोजन करना संध्या समय में दीपक जल इससे तेरा पती पुनहे जेवित हो जाएगा ऐसा कहा कर माता पार्वती अंतरध्यान हो गई तब उसने सवा महेने की कहानी और व्रत का संकल्प लिया वहर हो जाना सुबह इसना नादी से निव्रत होकर स्वच वस्त्र धारन करके मा पार्वती और भोले नाद की पूजा करके अमर सुहाग की कहानी सुनती और व्रत रख कर शाम को दिया जला कर एक समय भोजन करती ऐसा लगातार करने पर सवा महीने बाद उसका पती मा पार्वती और भगवान भोले नाद की क्रपा से फिर से जिवित हो गया यह देख वह बहुत ए खुश हुई उस दिन जब उ से बाते कर रही है तब वह खुश होकर यह समाचार अपनी मा को जाकर सुनाती है तो उसके सास ससुर बहुत ही खुश होकर दोड़े दोड़े आते हैं और देखते हैं कि सच में उनका बुत्र जिवित हो गया है जब वह बहुत से पूछते हैं कि ऐसा सब कैसे संबभ हुआ तब उसने सारी बात अपने साससूर को बताई सभी गाम वाले और घर वाले बहुत ही खुश हुए और उसे घर चलने के लिए बोले लेकिन उसने कहा कि मैं इस कहानी का उद्यापन किये बिना घर नहीं जाओंगी तब उसके साथ ससूर तुरंथ ही उसकी इस बात के लिए तयार हो गए और उसके उद्याबन की पूरी तयारी कर दी उसने कहानी सुनकर चोड़ा सुहागन इस्त्रियों को भोजन करवाया तथा सभी इस्त्रियों को हरे रंग का चोड़ा सुहाग सामगरी और दक्षीना भेट में दी और उसके साथ ससुने पूरे गाउं में धिंडोरा पिटवा दिया कि सभी सुहागन इस्त्रियां अमर सुह पूरे एक साल की कहाने सुनने का नियम ले नहीं तो छे महीने या फिर सवा महीने या साथ दिन तो यह कहानी जरूर ही सुने और सुनकर उध्यापन करे और मापार्वती तथा भगवान भोले नाच से अपने सुहाग की रक्षा के लिए प्रार्थना करे हे मापार्वती जैसे उस लड़की को सुहाग दिया वैसे सब को देना जैसे उसको दुख दिखाए वैसे किसी को न दिखाना कैताने सुनताने हुकारा भरताने सारे परिवार की रक्षा करना बिंदाईक ची की कहानी अमर पीहर वासा देना ऐसा कहती हुई जाती परंतु रास्ते में बहुत ही जार जहंखार थे जिससे बहन के पैर में कंकर पत्थर और काटे चुपते एक दिन घर जाकर उसने भाई का मुद देखा और बैठी तब भाई ने पूचा बाईसा पैर में क्या हुआ तो ननत बोली रास्ते में काटे कंकर चुप गए ऐसा कहकर वें वापस अपने घर आ गई भाई ने अपने पती से कहा कि रास्ता साफ करवाओ बाईसा के पैरों में कंकर चुपते है भाई ने पूरा रास्ता साफ करवा दिया गणेशी पत्वारी का इस्थान भी उठा कर साफ कर दिया इससे भगवान नाराज हो गए और उसने उसे वही सोता रख दिया पत्नी रोने लगी और लोग लोकाचार करके ले जाने लगे तो पत्नी बोली रुक जाओ अभी मेरी ननद आएगी उसे अपने भाई का मूँ देख लेने दो नहीं तो वह खाना नहीं खाएगी तो लोग बोले आज तो खालेगी कल किसका मूँ देखेगी परंतो कुछ बुजोर का आदमी कहने लगे थोड़ी देर रुक जाओ क्या बिगड जाएगा इधर बहन रोज की तरे भाई का मूँ देखने निकली तो उसने सारा रास्ता साफ किया हुआ देखा तो बहन ने वापस खेजडी की डाली लगई गणीशी तता साथ कंकर लेकर पत्फारी बैठाई तुलसी माता रोपी और पैर पकड़ कर बोली हे भगवान अमर सुहाग देना अमर पीहर वासा देना ऐसा कहकर आगी जाने लगी तो भगवान ने आवाज देकर कहा बेटी वापस आकर खेजडी के साथ पत्ते ले जाओ और जाकर तेरे भाई को कच्चे दूद में घोल कर छीटे दे देना तेरा भाई उठ बैठेगा बहन ने सुना तो वापस मुड़ कर देखा पर उसे वहाँ कोई नहीं दिखा पर उसने जैसा सुना वैसा कर लिया साथ पत्तिया लेकर भाई के घर आई तो देखा कि भाबी रो रही थी लोग बैठे थे तब वह घर के अंदर गई और दूर लेकर उसमें पत्ते खोले और भाई के छीटे दिये भाई उटकर बैठ गया और बहन से बोला आज तो बहुत गहरी नींद आई बहन बोली ऐसी नींद तो दुश्मन को भी ना आए बहया तुमने रास्ता क्यों साफ किया था भाई बोला तेरी भाबी ने कहा था बहन बोली तुमने रास्ता तो साफ किया लेकिन भगवान का रास्ता भी साफ किया इससे भगवान नाराज हो गए जब मैं आई तो वापस उन्हें उचे आसन बिठा कर आई हूँ बगवान ने मेरी सुन ली वैसे सभी की सुनना सभी की लाज रखना अमर सुहाग देना अमर पीहर वासा देना जै श्री राधे